नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो पर आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो पर हम लोग जानेंगे कि ईएसआईसी के बारे में। हाँ फ्रेंड्स, ईएसआईसी के बारे में हम जानेंगे उमंग ऐप के माध्यम से। हाँ दोस्तों, उमंग ऐप के माध्यम से आप ईएसआईसी लॉगिन करके पूरा डिटेल से सब चीज़ देख सकते हो, जैसे कि आपका कंट्रीब्यूशन कितना कटता है, कब कब कटा है, आपका इसमें नॉमिनी किसका नाम डला है, आपका आधार कार्ड अपडेट है कि नहीं, आपका कौन सा मोबाइल नंबर डला है, और साथ ही साथ फ्रेंड्स इसमें पूरा बहुत सारे और डिटेल है जिसको देख सकते हो। आगे आपको वीडियो में पूरा विस्तार से बताएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो पर बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के साइड में दिए बेल आइकन को एक बार प्रेस कर दीजिए। सो फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल पर उमंग ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। सो फ्रेंड्स डाउनलोड करने के बाद सिंपली उसे ओपन कर लीजिए। सो फ्रेंड्स ओपन करने के बाद
सो फ्रेंड्स ओपन करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर दिखाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले हम ESIC टाइप करके सर्च कर लेते हैं, जिससे कि हम ESIC पोर्टल के होम पेज पर पहुँच पाए। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से सर्च करके ESIC पर क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद इस प्रकार का यहाँ पर आपको इंटरफेस दिखाएगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम यहाँ पर my profile पर क्लिक करके हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अपना IP नंबर या फिर ESIC नंबर होता है उसको यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद वैलिडेट पर क्लिक कर दीजिए। वैलिडेट पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस दिखाएगा। इस पर गेट OTP पर क्लिक कर दीजिए। गेट OTP पर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक OTP आएगा 6 डिजिट का। उस 6 डिजिट के OTP को यहाँ पर आप सबमिट कर दीजिए, मतलब यहाँ पर डाल दीजिए। डालने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपका जो ESIC पोर्टल का जो आपका डिटेल है उसको दिखा देगा। तो फ्रेंड्स हम तो आपको शुरू से दिखाते हैं, इसको बैक कर देते हैं। बैक करके आपको होम पेज से दिखाएंगे कि इसमें क्या-क्या डिटेल है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से बैक करने के बाद ये ESIC का जो लोगो दिख रहा है इस पर क्लिक करके क्लिक करने के बाद इस प्रकार का ओपन होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं माई प्रोफाइल। माई प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर पूरा डिटेल दिखाएगा, आपका पर्सनल पूरा डिटेल दिखाएगा कि इसमें आपका नाम क्या है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपके फादर्स का नाम क्या है, आपके मोबाइल नंबर क्या है, आपका एड्रेस क्या डला है, आपका परमानेंट एड्रेस क्या डला है, और यहाँ पर आपका नॉमिनी में किसका नाम डला है, और पूरा यहाँ पर आपको पूरा डिटेल से दिखा देगा। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपकी जो फैमिली का डिटेल है उसको दिखा देगा। अगर आप यहाँ पर डला रहेगा तो, अगर नहीं डला रहेगा तो not found दिखा देगा, जैसे कि इसमें नहीं डला है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका पूरा अदर डिटेल दिखाएगा, जिसमें आपका इंश्योरेंस नंबर, आपका डिस्पेंसरी दिखा देगा। फ्रेंड्स यहाँ पर आपका डिस्पेंसरी भी दिखा देता है कि आपका जो डिस्पेंसरी है वो कौन होगा। तो फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पर बलौदा बाजार सिटी का जो ESIC डिस्पेंसरी है ये मेरे लिए है। तो फ्रेंड्स उसी प्रकार से मेरे फैमिली के लिए भी यही है। और उसके बाद इसका रजिस्ट्रेशन डेट दिखा देगा कि इसका रजिस्ट्रेशन कब हुआ है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप ESIC का जो प्रोफाइल है आप पूरा डिटेल से देख सकते हो यहाँ से।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर दूसरा में है सर्विस। तो फ्रेंड्स सर्विस के अंदर जाके आप देख सकते हो कि इसमें क्या-क्या सर्विस प्रोवाइड किया जाता है। जैसे कि कंट्रीब्यूशन अमाउंट को देख सकते हो, बेनिफिट्स क्या-क्या है इसके देख सकते हो, क्लेम किए तो क्लेम स्टेटस को देख सकते हो, अगर फीडबैक भेजना चाहते हो कुछ भी तो फीडबैक भेज सकते हो। सो फ्रेंड्स यहाँ पर अब हम जो कंट्रीब्यूशन इसमें कटा है उसको देखते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए सिंपली कंट्रीब्यूशन पर क्लिक कर देते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का आपका पूरा जो कंट्रीब्यूशन कटा है वो पूरा डेट वाइज यहाँ पर दिखा देगा। तो फ्रेंड्स अक्टूबर, तो फ्रेंड्स यहाँ पर अक्टूबर मार्च 2021 का दिखा रहा है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च तक का यहाँ पर कटा है। तो फ्रेंड्स इसमें जो सैलरी है उसको भी दिखा रहा है, उसमें जो कटा है अमाउंट उसको भी दिखा रहा है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स चौरासी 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 रुपये का लगभग लगभग यहाँ पर कटा है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप अपना कंट्रीब्यूशन अमाउंट को देख सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो अक्टूबर मार्च है उसको चेंज करके आप दूसरे मंथ का भी देख सकते हो। तो इसमें छः छः मंथ का दिखाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अक्टूबर मार्च का है, उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर दूसरे मंथ का दिखाएगा। तो फ्रेंड्स उस पर क्लिक करके देखते हैं, यहाँ पर अप्रैल सितंबर का दिखा रहा है 2021 का। तो फ्रेंड्स इसको अपडेट करके सबमिट पर क्लिक करते हैं। तो सबमिट पर क्लिक करने के बाद जो अप्रैल से लेकर सितंबर तक का जो डाटा दिखा रहा है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर तक का यहाँ लास्ट जो कटा है उसका यहाँ पर डाटा दिखा रहा है। इसमें चौरासी कटा है, उसके बाद बढ़ के जो सैलरी बढ़ा है उसके हिसाब से इसमें कंट्रीब्यूशन भी बढ़ गया, तो छियासी रुपये कटा है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप अपने जो ई एस I C में आपका कंट्रीब्यूशन हो रहा है उसको भी यहाँ से आप चेक कर सकते हो और इसको फ्रेंड्स डाउनलोड भी कर सकते हो। जो पीडीएफ डाउनलोड करके वाला ऑप्शन दिया उसमें क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हो। अभी फ़िलहाल ये डाउनलोड नहीं हुआ है। उसके बाद जो सर्विस वाले ऑप्शन है उसमें दूसरा ऑप्शन बेनिफिट्स को देखते हैं कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाता है कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो इस पर क्लिक करके आप पूरा डिटेल से देख सकते हो कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। सो फ्रेंड्स ये फिलहाल ओपन नहीं हो पा रहा है, तो फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करके पूरा डिटेल से देख सकते हो कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। उसके बाद फ्रेंड्स तीसरा ऑप्शन को देखते हैं क्लेम स्टेटस। तो अगर आपने ईएसआईसी के लिए कोई क्लेम किया है तो क्लेम की क्या स्टेटस है उसको देखना चाहते हो तो इस क्लेम स्टेटस के वाले ऑप्शन में जाकर देख सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको पूरा डिटेल दिखा देगा। उसके बाद चौथा ऑप्शन है फीडबैक का। अगर इसमें आप कोई फीडबैक देना चाहते हो, कोई सुझाव देना चाहते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक करके आप इसमें अपना मैसेज सबमिट करके फीडबैक दे सकते हो। उसके बाद लास्ट ऑप्शन है को वर्कर आईपीएस। तो फ्रेंड्स अगर इस पर क्लिक करते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका एम्प्लॉयर का कोड दिखाएगा, उसका नाम दिखाएगा और उसका एड्रेस दिखाएगा। और व्यू डिटेल्स पर क्लिक करते हो तो इसके अंतर्गत जितने भी लोग काम करते हैं उन लोगों का सभी का नाम दिखाएगा। उसके बाद तीसरा ऑप्शन है ई एस I C centre. तो फ्रेंड्स इस पर क्लिक करके हम देखते हैं कि हमारा जो ई एस I C centre है, मतलब डिस्पेंसरी है, ई एस I C hospital है, E S I C diagnostic centre है, ये सब कहाँ है। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप अपना इसको सर्च करके पूरा देख सकते हो। तो फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पर आपको मैं सर्च करके दिखा देता हूँ।
कोई भी ईएसआईसी, जैसे सबसे पहले मैं ईएसआईसी हॉस्पिटल सर्च करके दिखा देता हूँ कि ईएसआईसी हॉस्पिटल रायपुर में कहाँ है। तो फ्रेंड्स इसके लिए सिंपली आप एक हॉस्पिटल देखना है तो ईएसआईसी हॉस्पिटल को यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर अपना स्टेट सिलेक्ट कर दीजिए, जिस भी स्टेट का आप देखना चाहते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर दीजिए, जिस भी ज़िले का यहाँ पर देखना चाहते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं रायपुर डाल देता हूँ। तो सो फ्रेंड्स रायपुर डालने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। सो फ्रेंड्स सबमिट पर क्लिक करने के बाद अगर रायपुर डिस्ट्रिक्ट में कोई ईएसआईसी हॉस्पिटल होगा तो फ्रेंड्स यहाँ पर उसका पूरा डिटेल दिखा देगा, उसका लोकेशन भी दिखा देगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस ईएसआईसी हॉस्पिटल रायपुर करके दिखा दिया है, एड्रेस रावाभाटा में है। गेट डायरेक्शन पर क्लिक करके फ्रेंड्स आपको यह उस पर क्लिक करते हो तो वो आपको लोकेशन भी दिखा देगा। तो फ्रेंड्स इस लोकेशन के माध्यम से आप उस हॉस्पिटल में पहुंच सकते हो। ठीक उसी प्रकार से फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मैं जो डिस्पेंसरी होती है उसको सर्च करके दिखा देता हूँ, क्योंकि डिस्पेंसरी बहुत सारे होते हैं। हॉस्पिटल तो एक ही एक ही दो हो सकता है, कई ज़िलों में तो रहता ही नहीं है, और डिस्पेंसरी तो अधिकतर ज़िलों में रहता ही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं डिस्पेंसरी सिलेक्ट कर लेता हूँ, डिस्पे ईएसआईसी डिस्पेंसरी। उसके बाद स्टेट सिलेक्ट कर लेता हूँ, जिस भी स्टेट का देखना है, तो मैं छत्तीसगढ़ का देखना है तो छत्तीसगढ़ सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ज़िले को सिलेक्ट कर लेता हूँ, मुझे देखना है रायपुर ज़िले का, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं रायपुर ज़िला सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ।
सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर उपस्थित समस्त ईएसआईसी डिस्पेंसरी को यहाँ पर लोकेशन समेत दिखा देगा। तो फ्रेंड्स गेट डायरेक्शन पर क्लिक करके आप सिंपली इस डिस्पेंसरी पर जाकर यहाँ से आप मेडिसिन खरीद सकते हैं, अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं।
सो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप इस उमंग ऐप के माध्यम से ईएसआईसी को लॉगिन करके पूरा डिटेल से इसका जो एक एक फीचर है उसको आप यहाँ से देख सकते हो और इसका लाभ उठा सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।